ग्वालियर में एकता परिषद के कार्यक्रम में शामिल हुए शिवराज। आदिवासियों के विकास के लिए एकता परिषद को बताया जरूरी। बोले, हर भूमिहीन को जमीन दिलाना सरकार का लक्ष्य। सीएम शिवराज का दिल्ली दौरा, मुख्य चुनाव आयुक्त ओपी रावत से करेंगे मुलाकात। चुनाव प्रचार और खर्च सीमा बढ़ाने की करेंगे मांग। MP में होगी पाँच नए सूचना आयुक्तों की नियुक्ति। सरकार ने राज्यपाल को भेजी नामों की सूची। नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह ने नियुक्तियों को बताया असंवैधानिक। सुकमा में सुरक्षा बलों और नक्सलियों में मुठभेड़, तीन नक्सली ढेर, एक गिरफ्तार। मौके से 315 बोर की पिस्टल और अन्य सामग्री बरामद। और शहडोल में अंधविश्वास ने ली मासूम की जान। मां बाप के सामने ही दो माह के मासूम को लोहे की गर्म रॉड से दागा। इलाज के दौरान बच्चे की मौत। नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल NEWS. अब खबरें विस्तार से। पर्यावरण के क्षेत्र में ऐतिहासिक कदम उठाने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चैंपियंस ऑफ अर्थ के खिताब से सम्मानित किया है। दिल्ली में हुए कार्यक्रम में संयुक्त राष्ट्र चीफ एंटोनियो गुटेरेस ने प्रधानमंत्री को सम्मानित किया। पीएम मोदी के अलावा यह अवार्ड फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रों को भी दिया गया। कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत हमेशा प्रकृति को मां के रूप में देखता है। उन्होंने कहा कि ये भारत के आदिवासी, किसान और मछुआरों का सम्मान है। इन सभी का जीवन प्रकृति के अनुसार ही चलता है। पीएम ने कहा कि ये भारत की नारी का सम्मान है जो पौधों का ख्याल रखती है। पर्यावरण के प्रति भारत को संवेदना को आज विश्व स्वीकार कर रहा है, लेकिन ये हजारों वर्षों से हमारी जीवन शैली का हिस्सा रहा है। पीएम बोले कि आज हमारे देश में गरीबों की संख्या घट रही है, गरीबी रेखा से लोग ऊपर उठ रहे हैं। उन्होंने कहा कि आबादी को पर्यावरण पर अतिरिक्त दबाव डाले बिना विकास के अवसरों से जोड़ने के लिए सहारे की आवश्यकता है, हाथ थामने की जरूरत है। राजधानी भोपाल में सीएम हाउस के सामने एक आशा कार्यकर्ता टावर पर चढ़ गई। बता दें कि 2 अक्टूबर से आशा कार्यकर्ता मानदेय में वृद्धि की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन कर रही हैं। प्रदर्शन के बीच महिला कार्यकर्ता सीएम हाउस के सामने स्थित मोबाइल टावर पर चढ़ गईं। आशा कार्यकर्ता को जब महिला पुलिसकर्मी उतार रही थी, उस वक्त वे टावर से गिर गईं और गंभीर रूप से घायल हो गईं। घायल आशा कार्यकर्ता को तत्काल एम्बुलेंस से अस्पताल पहुंचाया गया।
सरकार पूरी असंवेदनशील है। वो आशा और उषा कार्यकर्ता जिन्होंने शिवराज सिंह चौहान को राखी बांधी, वे अपनी जायज मांगों को लेकर पिछले 40 घंटे से सड़कों पर कड़ी धूप के अंदर अपने छोटे-छोटे मासूम बच्चों को लेकर बैठी है।
असंवेदनशील शिवराज सरकार का एक भी जिम्मेदार अधिकारी, मंत्री, खुद शिवराज उनसे मिलने तक नहीं पहुँचे, उनकी मांगों पे ध्यान तक नहीं दिया गया और पूरी रात वहीं जमीन पर सोने के बाद आज जब एक महिला कार्यकर्ता अपनी मांगों को लेकर टावर पर चढ़ी तो शिवराज सरकार की पुलिस बगैर सुरक्षा इंतजाम किए टावर के ऊपर चढ़ी उसको उतारने के लिए, लेकिन कोई सुरक्षा इंतजाम नहीं किया गया, जिसके कारण मैं तो आरोप लगाता हूं कि पुलिस ने शायद उसको धक्का दिया और वो महिला कार्यकर्ता जमीन पे गिर गई और आज गंभीर रूप से घायल है। इतनी असंवेदनशील सरकार है, कोई जिम्मेदार अधिकारी, मंत्री मौके पर अभी तक नहीं पहुंचा।
जैसे जैसे चुनाव की तारीख नजदीक आ रही है, सत्ता पक्ष के नेता आचार संहिता लागू हो इससे पहले सरकारी खजाने से आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिकाओं को सामान बांटकर खुश करने में लगे हुए हैं। मुख्यमंत्री रमन सिंह के विधानसभा क्षेत्र में आचार संहिता लगने के पहले नगर निगम के द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिकाओं को पानी का जार दिया गया। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिकाओं को शायद इसलिए भी पानी का जार दिया गया हो क्योंकि पूरे प्रदेश में इनकी संख्या ज्यादा है। साथ ही हमेशा मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रमों में भीड़ जुटाने का काम भी यही कार्यकर्ता करती हैं। वैसे तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिकाएं महिला बाल विकास विभाग के अंतर्गत आती हैं। जो भी सामान आंगनबाड़ी केंद्रों और कार्यकर्ताओं को बांटा जाता है, विभाग की तरफ से ही बांटा जाता है। निगम का इस प्रकार उन्हें सामान बांटना निश्चित रूप से चुनावी हथकंडा हो सकता है। इससे पहले भी सीएम की सभा में भगवा साड़ी महिला कमांडो को बांटी गई थी। ये महिला कमांडो गांव में कोई शराब नहीं पिए, इसकी पहरेदारी रात को घूम घूम कर करती हैं। ये अजीब बात है कि एक तरफ सरकार ही शराब बेचने का काम करती है, वहीं दूसरी तरफ शराबियों पर नजर रखने और उनकी धरपकड़ के लिए ग्रामीण और शहरी स्तर पर महिला कमांडो का गठन भी करती है। अब ये महिला कमांडो भगवा साड़ी पहनकर शराबियों को खोजने के बहाने पार्टी का प्रचार भी करती नजर आएंगी। क्या है पूरी खबर, फोन पर बात करते हैं हमारे छत्तीसगढ़ विशेष संवाददाता संजीव पचौरी से। संजीव जी, क्या है पूरी खबर, क्या इनाम और गिफ्ट बांटे जा रहे हैं कार्यकर्ताओं को?
देखिए, ये चुनाव नजदीक है, आचार संहिता लगने वाली है और आचार संहिता लगने से पहले लगभग हर प्रत्याशी, खासतौर से भारतीय जनता पार्टी के जो विधायक हैं, वो अधिक से अधिक लोगों को जोड़ने के लिए, अधिक से अधिक लोगों को ऑबलाइज करने के लिए, क्योंकि आचार संहिता लगने के बाद संभवतः वो ना कुछ बांट पाएंगे ना कुछ ऑबलाइज कर पाएंगे लोगों को।
जी। जी।
तो उसी तारतम्य में लगभग हर विधानसभा से जानकारी आ रही है कि वो किसी न किसी वर्ग को कोई सामान बांट रहे हैं या कुछ और साड़ियां बांट रहे हैं।
जी। जी।
ऐसा ही एक मामला राजनांदगांव का आया है, जहां पर नगर निगम ने कुछ जार बांटे हैं आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को, सहायिकाओं को, जबकि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायकों का नगर निगम से कोई लिया दिया नहीं होता है।
जी जी।
दूसरी ओर अटल विकास यात्रा के नाम पर जब इकट्ठे हुए मुख्यमंत्री जी और उनके लोग इकट्ठे हुए तो वहाँ पे एक भगवा साड़ियाँ बांटी गई हैं, खासतौर से उन महिलाओं को जो महिलाएँ गाँव में एक समूह बना करके शराब पीने वालों, अवैध शराब बिक्री और शराब जैसी सामाजिक बुराई से लड़ती हैं और उनके होते हुए इस गाँव में कोई शराब नहीं पी पाता है।
जी। जी।
अब वो महिलाएँ भगवा साड़ी पहनेंगी, उनको बांटी गई हैं और कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी अप्रत्यक्ष रूप से अपना प्रचार कराएगी उनसे।
जी। जी संजीव, एक तीर से दो निशाने लगा रही है पार्टी।
जी हाँ, वो उनका कहना है, मैंने हमने बात की थी तो उनका कहना ये था कि ये जो दरअसल में हम लोग हितग्राही मूलक सामान है जो बांटे जा रहे हैं, तो अब पिछले पाँच सालों में हितग्राही मूलक सामान तो नहीं बटे इस तरह के। अच्छा, हितग्राहियों को साड़ी से क्या लिया दिया है? जो सक्षम महिलाएँ हैं, जिन पर जो महिलाएँ निकलती हैं, शराब पकड़ती हैं, वो तो अच्छे से घरों की हैं, उनको साड़ियों की क्या जरूरत है?
जी।
तो कहीं ना कहीं ये दो दो निशाने आपने कहा जो, वो बिल्कुल ठीक बात है, एक तीर से दो निशाने।
जी बिल्कुल, शुक्रिया संजीव। सपाक्स अपनी राजनीतिक पार्टी का ऐलान कर रहा है। सपाक्स महारैली के दौरान मध्य प्रदेश सपाक्स समाज के संरक्षक हीरालाल त्रिवेदी ने ऐलान किया था कि सपाक्स 2 अक्टूबर को अपने राजनीतिक दल सपाक्स पार्टी यानी सामान्य पिछड़ा वर्ग अल्पसंख्यक कल्याण समाज पार्टी की घोषणा करेगी और मध्य प्रदेश में आगामी विधानसभा चुनाव में सभी 230 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। माना जा रहा है कि सपाक्स के राजनीति में प्रवेश से सभी राजनीतिक पार्टियों को काफी नुकसान हो सकता है। भोपाल के नेहरू नगर स्थित आकृति गार्डन्स में गांधी जयंती के अवसर पर स्वच्छता अभियान पर आधारित चित्रकला प्रतियोगिता आयोजित की गई। इसमें बच्चों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, साथ ही स्वच्छता का संदेश देते हुए चित्र बनाए। कुछ बच्चों के चित्र स्वच्छता अभियान पर व्यंग करते हुए भी नजर आए। इस प्रतियोगिता में सर्वोत्तम आने वाले बच्चों को स्थानीय विधायक और मंत्री उमाशंकर गुप्ता पुरस्कृत भी करेंगे। राजधानी भोपाल में एक बार फिर ज्वेलरी शोरूम में चोरी का मामला सामने आया है। मामला मालवीय नगर में स्थित डीपी ज्वेलर्स का है। डीपी ज्वेलर्स के शोरूम में दो महिलाओं ने बड़ी ही सफाई से सोने के जेवरात पर हाथ साफ कर लिया। घटना शोरूम में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई। घटना का खुलासा जेवरात के मिलान करने पर हुआ। जहांगीराबाद पुलिस ने महिलाओं के खिलाफ मामला दर्ज कर तलाश शुरू कर दी है। भोपाल बैरागढ़ क्षेत्र में कर्मश्री के तत्वाधान में आयोजित आचार्य श्री मृदुल कृष्ण जी महाराज के श्रीमुख से श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन कलश यात्रा से प्रारंभ किया गया। कलश यात्रा में हजारों की संख्या में महिलाओं ने भाग लिया। हुजूर विधायक रामेश्वर शर्मा ने कलश यात्रा के पूर्व विधिवत पूजन अर्चना की।
महिलाएँ लाल और पीले परिधानों में सिर पर कलश रख भक्तिभाव से दो किलोमीटर की यात्रा कर कथा स्थल के लिए रवाना हुई। श्रद्धालुओं ने कलश यात्रा का फूल बरसाकर स्वागत किया। कलश यात्रा में दस हजार से अधिक महिलाएँ शामिल हुईं। विधायक रामेश्वर शर्मा सपत्नी कलश यात्रा के साथ श्रीमद् भागवत सिर पर रखकर चले। संत हिरदाराम जी की कुटिया के सामने विशाल मैदान में जैसे ही कलश यात्रा का प्रवेश हुआ, पूरा पंडाल राधे कृष्ण के जयकारों से गूंज उठा। महाराज मृदुल कृष्ण शास्त्री और विधायक रामेश्वर शर्मा कथा के पूर्व संत शिरोमणि हिरदाराम जी साहिब के समाधि स्थल पर माथा टेक आशीर्वाद ग्रहण किया। इसके बाद आचार्य मृदुल शास्त्री जी व्यास गद्दी पर विराजे और उन्होंने विधिवत श्रीमद् भागवत पुराण की पूजा अर्चना करवाई। महाराज मृदुल कृष्ण शास्त्री जी ने श्रीमद् भागवत कथा के पहले दिन भागवत कथा का महत्व बताया। उन्होंने कहा कि भागवत सुनने से हृदय की शांति के साथ आत्मा भी आनंद से भर जाती है। मजा क्षणिक होता है, लेकिन आनंद ना खत्म होने वाला उत्साह है। एक तरफ संत श्री हिरदाराम जी साहिब का समाधि स्थल है तो दूसरी ओर भागवत कथा का पाठ किया जा रहा है। आचार्य श्री ने कहा कि संत जी यहाँ के कण कण में विद्यमान हैं। जब मैं उनके समाधि स्थल पर उन्हें प्रणाम करने गया तो ऐसा प्रतीत हुआ जैसे उनका प्रत्यक्ष दर्शन कर रहा हूँ। मुझे ऐसा इसलिए लगा क्योंकि संत कभी मरते नहीं, बल्कि वह सदैव चेतना में रूप में हमारे बीच रहते हैं।
यहाँ से लगाइए प्रभु, कहिए दोनों हाथ उठाकर। तो सबसे बड़ा उनके लिए दान श्रीमद् भागवत का होगा। इन कानों के द्वारा यदि हम श्रीमद् भागवत की कथा श्रवण करेंगे, निश्चित ही मेरा विश्वास है कि पितृगण, परिवारजन और सबको उनका आशीर्वाद ब्लेसिंग प्राप्त होगा।
सरोजनी नायडू गर्ल्स कॉलेज में आज महिला पुलिस केंद्र का भूमि पूजन किया गया। बता दें कि भूमि पूजन भोपाल के महापौर आलोक शर्मा ने किया। इस मौके पर विधायक सुरेंद्र नाथ सिंह, स्थानीय पार्षद के साथ हबीबगंज सीएसपी भूपेंद्र सिंह भी मौजूद रहे। आलोक शर्मा ने बताया कि महिला पुलिस केंद्र के लिए दो करोड़ रुपए सरकार देगी। थाना हाईटेक बनाया जाएगा, जिसमें महिला सुरक्षाकर्मी हर समय छात्रों की सुरक्षा के लिए मौजूद रहेंगे। महिला पुलिस केंद्र छात्रों के खिलाफ आए दिन बढ़ रहे अपराधों पर अंकुश लगाने के लिए खोला जा रहा है।
नए भोपाल के छह नंबर पर जो नूतन कॉलेज है, यहाँ पर हमने क्षेत्र के जो सीएसपी हैं भूपेन्द्र जी, टीआई यहाँ हबीबगंज थाने के, हमारे बीरेन जी, इनकी उपस्थिति में, क्षेत्रीय विधायक उपस्थिति में, पार्षद जी की उपस्थिति में भूमि पूजन किया है। अब भोपाल के अंदर हमारी किसी भी छात्रा के साथ कोई गुंडा बदमाश छेड़खानी नहीं करे, इसके लिए नगर सरकार महिला पुलिस अत्याधुनिक तरीके के केंद्र बनाकर देगा।
इस पूरी खबर पर बात करते हैं फोन पर सत्यम शर्मा हमारे संवाददाता से। सत्यम, क्या है पूरी खबर?
बताना चाहूंगा कि भोपाल के सरोजिनी नायडू गर्ल्स कॉलेज में आज महिला पुलिस केंद्र का भूमि पूजन किया गया, जिसमें आलोक शर्मा महापौर भोपाल के साथ साथ सुरेंद्र नाथ सिंह और सीएसपी हबीबगंज थाना के भूपेंद्र सिंह भी मौजूद रहे।
जी।
तो आलोक शर्मा ने हमें बताया कि जो दो करोड़ रुपए सरकार सरकार ने सैंक्शन किया है इस महिला केंद्र को बनाने के लिए, पुलिस महिला केंद्र को बनाने के लिए।
जी।
हालांकि अभी ये राजनीतिक पैतरे ज्यादा माने जा रहे हैं क्योंकि चुनाव नजदीक है, आचार संहिता लगने वाली है।
जी बिल्कुल।
इस इसको देखते हुए घोषणाएं जो हैं और जो स्कीमें आ रही हैं सरकार की वो देखने को मिल रही हैं।
जी।
आलोक शर्मा जी ने ये भी बताया कि जो गीतांजलि कॉलेज में हाल ही में एक छात्रा को किसी लड़के द्वारा परेशान किया गया था और उसने छात्रा ने आत्महत्या कर ली थी, उसी को देखते हुए हर कॉलेज, गर्ल्स कॉलेज के सामने एक महिला पुलिस केंद्र बनाने का प्लान चल रहा है, जिसके तहत सरकार भी कुछ योगदान करेगी और नगर निगम भी उसमें योगदान करेगा। उस केंद्र में महिला कर्मी ही रखी जाएंगी जो कि 24 घंटे मौजूद रहेंगी, जो निगरानी में सीसीटीवी कैमरे की निगरानी भी करेंगी।
जी।
जी मैम।
जी जी शुक्रिया सत्यम। सियासी गलियारों में है नोटा की चर्चा, इस चुनाव पर कितना असर डालेगा नोटा? आइए जानते हैं हमारे दखल NEWS के editor in chief Anurag Upadhyay से।
नमस्कार, बात अब सियासत की। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान अपनी जन आशीर्वाद यात्रा के जरिए वोटों को बीजेपी की तरफ करने की भरसक कोशिश कर रहे हैं। हालांकि कई जगह पे उनका स्वागत हो रहा है, कई जगह स्वागत के दूसरे तरीके भी अपनाए जा रहे हैं। कहीं उन पर पत्थर फेंके गए, कहीं काले झंडे दिखाए गए। ये सब राजनीति में चलता रहता है और अब इसका बुरा भी मानना नहीं चाहिए, क्योंकि जिस किस्म की राजनीति देश में हो रही है तो ये सब तो बहुत जायज़ सा लगता है। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस के तीन दिग्गज, जिसमें प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष कमलनाथ, वहीं दूसरे बड़े नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया और दिग्विजय सिंह अपनी अपनी तरीके से कांग्रेस को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। उनका दावा तो यही है और वो चाहते हैं कि पूरी कांग्रेस एक हो जाए और बीजेपी से जो नाराज लोग हैं वो किसी तरह कांग्रेस के पाली में आ जाए, कुछ वोट कांग्रेस को ट्रांसफ़र करा पाए। सबकी यही इच्छा है, अपने अपने तरीके से सब कुछ चल रहा है राजनीति में। लेकिन एक शब्द है, है नोटा। नोटा ने भारतीय जनता पार्टी की खासकर और कांग्रेस दोनों की पेशानी पे बल ला दिए हैं। नोटा का सोटा कैसे पड़ेगा, किसे पड़ेगा, क्या असर होगा, ये बड़ा रोचक होगा जानना। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं एट्रोसिटी एक्ट विवाद की। एट्रोसिटी एक्ट विवाद के बाद सवर्ण और पिछड़े वर्ग के लोग लामबंद हो रहे हैं। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ जैसे राज्यों में ये वर्ग बीजेपी और कांग्रेस को पारंपरिक रूप से वोट करता रहा है, लेकिन इस बार इनकी नाराजगी इन दोनों पार्टियों से है। सवर्ण और पिछड़े वर्ग का आक्रोश अगर यथावत रहा तो इन दोनों दलों के लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। फिलहाल आक्रोश से भरे ये लोग बीजेपी और कांग्रेस के अलावा तीसरे विकल्प के बारे में भी सोच सकते हैं। मध्य प्रदेश में तो सपाक्स जैसे संगठन ने इस सबको कैश करवाने के लिए राजनीतिक पारी खेलने का फैसला भी कर लिया है। मगर सवाल यथावत है कि अगर बीजेपी कांग्रेस नहीं तो क्या इस सब का विकल्प नोटा हो सकता है? पिछले यानी 2013 के विधानसभा चुनाव में नोटा बड़ी चुनौती के रूप में सामने आया था। 2013 विधानसभा चुनाव के नतीजे जब सामने आए तो ये देखकर राजनीतिक विश्लेषक हैरत में पड़ गए कि बीजेपी कांग्रेस के 26 उम्मीदवारों के खाते में नोटा के जो जीत हार का मार्जिन था उससे ज़्यादा वोट नोटा को पड़े थे। एट्रोसिटी एक्ट से उपजा आक्रोश क्या कुछ नया गुल खिलाएगा, कुछ नया सामने लेके आएगा? इस बार सारे दल इसको लेकर चिंतित हैं। इसको लेकर राजनीतिक दलों की चिंता बहुत जायज़ है। चुनाव से पहले इन वर्गों को साधने की कोशिश की जा सकती है। बीजेपी कांग्रेस दोनों को लेकर कुछ लुभावने वादे कुछ तर्कों के साथ किए जा सकते हैं। राजनीतिक दलों को समझना पड़ेगा कि इस बार नोटा का वार बड़ी मार दे सकता है। पिछले चुनाव में भी वोटरों ने नोटा का भरपूर प्रयोग मध्य प्रदेश में तो किया था और कई नेताओं की नेतागिरी को ही खारिज कर दिया था। पिछले चुनाव में 26 उम्मीदवारों की लुटिया नोटा के बटन ने डुबाई थी। इन 26 उम्मीदवारों में से 14 कांग्रेस और 12 भारतीय जनता पार्टी के थे। MP में तो नोटा ने चार पूर्व मुख्यमंत्रियों हुकुम सिंह कराड़ा, लक्ष्मीकांत शर्मा, हरिशंकर खटीक और करण सिंह वर्मा तक की बैंड बजा दी थी। इस बार क्या होगा ये देखने वाली बात है। आप देख सकते हैं उन नेताओं के नाम। नोटा के बटन ने ना सिर्फ उन्हें चुनाव हरवाया बल्कि नोटा को मिले वोट उनकी हार के अंतर से ज़्यादा थे। ये नेता बड़े नेता माने जाते थे उस समय। बीजेपी के करण सिंह वर्मा, लक्ष्मीकांत शर्मा, हरिशंकर खटीक, पन्नाबाई प्रजापति, राजेश सोनी, पद्मा शुक्ला, हरनजीत सिंह बब्बू। पद्मा शुक्ला अब कांग्रेस में आ गई हैं। उत्तम ठाकुर, टीकाराम कुराची, उषा सक्सेना, नंदा ब्राह्मणे, गजेंद्र सिंह। वहीं कांग्रेस के जबलपुर के बड़े नेता लखन घनघोरिया बुंदेलखंड में राजनीति करते हैं। कांग्रेस के दूसरे बड़े नेता गोविंद सिंह राजपूत, हरिशंकर चौधरी, शिवदयाल, कमलेश्वर द्विवेदी विंध्य में राजनीति करते हैं। विजय राघवेंद्र सिंह, अर्जुन सिंह, अर्जुन वर्मा, चंद्रभागा किराड़े, मुन्नीलाल गोयल ग्वालियर के बड़े नेता हैं। प्रताप ग्रेवाल, निरंजन डावर, हर्ष विजय गहलोत, हुकुम सिंह कराड़ा जो दिग्विजय सिंह सरकार में मंत्री रहे, बड़े नेता रहे कांग्रेस के, इन सब की लुटिया नोटा ने डुबोई थी। मध्य प्रदेश में बीजेपी नेताओं को लगता है कि चुनाव से पहले वो सवर्ण और पिछले वोटरों को मना लेंगे और उनका पारंपरिक वोटर उनका साथ देगा। वहीं कांग्रेस का साफ कहना है कि सवर्ण हो या पिछले, सब बीजेपी से नाराज हैं, इसलिए इस बार लोग कांग्रेस का साथ देंगे। जबकि हकीकत यह है कि लोग कांग्रेस से पहले से ही नाराज थे और हाल के दिनों में उनका बीजेपी से भी मोहभंग हुआ है। नाराजगी और मोहभंग का ये सिलसिला अगर यूँ ही चला तो तय मानिएगा नोटा पहले से भी मजबूत होकर उभरेगा और नोटा के सोटे का शिकार इस बार भी कई बड़े-बड़े राजनेता हो सकते हैं। तो सवाल वही है कि नोटा क्या गुल खिलाएगा। लेकिन जिस तरह की स्थितियां देखने को मिल रही हैं, जो मेरी राजनीतिक समझ कहती है, इस बार भी कम से कम पिछली बार 26 था तो इस बार नोटा 50 बड़े नेताओं के राजनीतिक भविष्य का फैसला करेगा। और जो दोनों बड़े दल हैं, कांग्रेस और बीजेपी, वो इसको बहुत हल्के से ले रहे हैं। इसी तरह हल्के से लिया तो देखिएगा बीजेपी को तो दिक्कत आएगी आएगी, कांग्रेस को भी बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए दखल NEWS, दखल आपके हक में।